हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे class 6 की Worksheet No 32, जो कि 9th of November 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है Science. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है Light shadow and reflection. तो चलिए इस वर्कशीट को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस डायग्राम को देखिए। यहाँ पे एक टॉर्च दिखाया हुआ है, ये सन है और ये जुगनू है। तो इन सबके पास अपनी खुद की लाइट होती है, इसलिए इन सभी ऑब्जेक्ट्स को ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कहा जाता है। जबकि कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स भी होते हैं जिनके पास लाइट नहीं होती है। उनके एग्जाम्पल्स जैसे कि पेन है, टेबल है, बुक्स हैं, इंसान खुद हैं, तो इन सभी को कहा जाता है नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स। डिफरेंस समझ में आ गया? जिनके पास लाइट है वो कहलाएंगे ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स और जिनके पास लाइट नहीं है वो कहलाएंगे non luminous objects. When there is no light और in darkness can you read a book? देखो, कहीं पे भी अगर अंधेरा है, लाइट नहीं है, तो हम आसपास रखी हुई किसी भी चीज़ को नहीं देख पाएंगे। इससे पता चलता है कि हमें किसी भी चीज़ को देखने के लिए दो चीज़ें चाहिए। फर्स्ट क्या है? हमारी आईज यानी आंखें, एंड सेकंड है लाइट। और अगर लाइट प्रेजेंट नहीं है तो आंखें होने के बावजूद हम किसी ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए ये दोनों ही चीज़ें ज़रूरी हैं किसी भी चीज़ को देखने के लिए। अब आगे हमें बता रखा है objects like the sun that gives out light of its own are called luminous objects. Luminous objects क्या होते हैं? जिनके पास अपनी लाइट होती है, उनके एग्जाम्पल्स हम ऑलरेडी यहाँ पे देख चुके हैं, ठीक है। जो सन है वो नेचुरल सोर्स है लाइट का, जबकि जो टॉर्च है या बल्ब है वो मैन मेड सोर्स है लाइट का, ठीक है। अब चाहे सोर्स मैन मेड हो या फिर नेचुरल हो, अगर उसके पास अपनी लाइट है तो उसको हम ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स कहेंगे। अब इसके बाद हमें तीन, अ, टर्म्स को डिफाइन क-, करके दि-, दिखाया हुआ है। फर्स्ट है ट्रांसपेरेंट, एक ऐसा ऑब्जेक्ट जो कि अपने अंदर से लाइट को पास होने देता है और उसके दूसरी साइड रखी हुई चीज़ को हम बहुत क्लियरली देख पाते हैं। ऐसे ऑब्जेक्ट्स को कहा जाता है ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स। इसके एग्जाम्पल जैसे हमारे घर में ग्लासेस वगैरह होते हैं, कांच, जिसके आर पार हम देख पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रांसल्यूसेंट। तो ये ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनके अंदर से लाइट एक छोटे से अमाउंट का ही पास कर पाती है, ठीक है। इसलिए इनके दूसरी साइड रखी हुई चीज़ को हम अ, बहुत क्लियरली नहीं देख पाते हैं, वो पार्शली ही हमें दिखती हैं, ठीक है, कुछ धुंधला धुंधला नज़र आता है। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम कहेंगे ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स। एंड थर्ड है ओपेक, ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो कि अपने अंदर से लाइट को पास नहीं होने देते हैं, ठीक है, और इनकी दूसरी साइड रखी हुई चीज़ हमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आती है। जैसे हमारे घर की वॉल्स हैं, वॉल की दूसरी साइड क्या रखा है वो हमें यहाँ से नज़र नहीं आता है, तो इनको कहा जाता है ओपेक ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। अब इन्हीं चीज़ों को नीचे एक्सप्लेन कर रखा है। ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट के थ्रू जितनी लाइट हम पास कराएँगे वो सारी की सारी पास हो जाएगी। ट्रांसल्यूसेंट में हम जितनी लाइट पास कराएँगे उसका एक छोटा सा अमाउंट ही पास करेगी, और ओपेक में से अगर हम कितनी भी लाइट पास कराने की कोशिश करें वो बिल्कुल भी लाइट पास नहीं करेगी, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन दे रखा है, classify the following objects into luminous and non luminous objects. First है टॉर्च। अब टॉर्च के पास क्योंकि लाइट होती है तो इसलिए इसको हम कहेंगे ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट, और इसलिए टॉर्च को हम फर्स्ट कॉलम में लिखेंगे। सेकेंड है बुक। बुक के पास तो अपनी लाइट नहीं होती है तो इसलिए इसको हम नॉन ल्यूमिनस कहेंगे। नेक्स्ट है स्टूल, और स्टूल के पास भी अपनी लाइट नहीं है। फिर है पेन, और पेन के पास भी अपनी लाइट नहीं है। फिर है सन। सन तो अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी है तो वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है। उसके बाद है फायरफ्लाई, और फायरफ्लाई में भी लाइट होती है तो इसको भी हम यहीं पे लिखेंगे फायर फ्लाई, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीन ऑब्जेक्ट हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स और नीचे के तीन ऑब्जेक्ट हैं नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट। चलो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में हमसे ये कहा है, from the given objects और materials circle the transparent objects with green colour, translucent objects with blue colour and opaque objects with red colour. तो सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे ग्रीन कलर, और ग्रीन कलर से हमें ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स को सर्कल करना है। तो इनमें से ट्रांसपेरेंट क्या-क्या है? एयर है, बुक नहीं है, पॉलिथीन है क्योंकि पॉलिथीन के आर पार हम देख पाते हैं। उसके बाद है प्लेन ग्लास, तो ग्लास के थ्रू भी हम देख पाते हैं। उसके बाद स्पेक्स के थ्रू भी हम देख पाते हैं। तो ये सारे तो हो गए ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स। अब हम सिलेक्ट करते हैं ब्लू कलर, और ब्लू कलर से हमें ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट को सर्कल करना है, और इनमें से ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट है यहाँ पे हमारा, तो आप बटर पेपर पर सर्कल करेंगे क्योंकि ये ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट है। और अब हम सिलेक्ट करते हैं रेड कलर को, और रेड कलर से हमें सर्कल करना है ओपेक ऑब्जेक्ट्स को। तो इसमें Piece of rock, book and a wall, ये तीनों ही ओपैक ऑब्जेक्ट्स हैं क्योंकि इनके दूसरी साइड क्या रखा है हम नहीं देख पाते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी Science की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। और बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.